हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Vivo T3 Lite phone में आप लोग double tap screen on कैसे कर सकते हो। अगर आपके पास एक Vivo T3 Lite phone है और इस फ़ोन में जो आपको double tap screen on करना है, अगर आपके फ़ोन का जो पावर बटन होता है गाइस वो ख़राब हो चुका है, पावर बटन जो कभी-कभी काम नहीं करता है, तो आप लोग अपने स्क्रीन को कैसे ऑन एंड ऑफ़ कर सकते हो। जैसे कि देख सकते हैं मेरा जो है फ़ोन का स्क्रीन जो वो बंद है, अभी देख सकते हैं डबल टैप करेंगे स्क्रीन में ही तो यहाँ पर स्क्रीन ऑन हो चुका है। आपको जब पावर बटन पे क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है गाइस, आप लोग अपने स्क्रीन में डबल टैप करते ही स्क्रीन को ऑन और ऑफ़ कर सकते हो, देख सकते हैं। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में double tap screen on कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Double tap screen on करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी का। तो इस शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद स्मार्ट मोशन का ऑप्शन आएगा, तो स्मार्ट मोशन के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही स्मार्ट स्क्रीन ऑन ऑफ का ऑप्शन आएगा, तो स्मार्ट स्क्रीन ऑन ऑफ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही देख सकते हैं डबल टैप टू वेक और double tap to turn off का दोनों का ऑप्शन आ चुका है। दोनों को ही ऑन कर देना है। देख सकते हैं मैंने पहले से ऑन किया था तो अब ये बंद कर देता हूँ, तो आपके फ़ोन में इस तरीके से ऑफ रहेगा। तो इन दोनों को ऑन कर दीजिएगा। इस ऑन करने के बाद अभी आप लोग अपने स्क्रीन में डबल टैप करेंगे तो स्क्रीन बंद भी हो जाएगा, डबल टैप करेंगे तो ऑन भी हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Vivo T3 Lite phone में आप लोग double tap screen on कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।